Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबादी शादियों में सर्व किए जाने वाले qubani के मीठे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप ये कितना मज़ेदार बना है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये रॉयल स्वीट qubani ka meetha। तो इसके लिए मैंने एक किलो qubani ली है। qubani जो है एक ड्राई फ्रूट है एक किस्म का। तो कोशिश करें कि आप इस तरह के लाइट कलर के qubani लें। ये जो डार्क कलर का है क्योंकि मैंने बहुत दिन से मंगा के रखा था तो एक दो ऐसी हो गई है, लेकिन आप लाइट कलर का ही लें, ऐसे वाले बिल्कुल ना लें, इससे मीठा ख़राब बनता है। तो अब हम इसको धो लेंगे क्योंकि इसके ऊपर मीठी मिट्टी वगैरह लगी हुई होगी, तो इसे धो लें और धो के पानी डाल के अब हम इसको ओवरनाइट सोक करके रखेंगे और सुबह में हम इसके गुठलियाँ निकाल लेंगे। तो सीडलेस भी qubani मिलती है, अगर आप इतनी मेहनत नहीं करना चाहते तो जहाँ से आप qubani ख़रीद रहे हैं उनको कह के आप सीडलेस ख़रीद सकते हैं। मैं सीड्स निकाल के उसी बर्तन में इसे वापस रख रही हूँ। अब सारे सीड्स मैंने निकाल लिए हैं। अब हम स्टोव पर रख देंगे इसको और जो हमने पानी भिगाया था उसी पानी में हमने इसको पकाना है। जितनी qubani है बस डूब जानी चाहिए उतनी पानी पानी में आपने इसको भिगाना है और ये पानी फेंकना नहीं है क्योंकि ये पानी में रात भर qubani भीगती है तो इसका मज़ा जो है, फ्लेवर जो है पानी में आ जाता है। अब हम हाई फ्लेम पर इसको 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये खुबानियाँ सॉफ्ट हो जाएंगी और बहुत ही जूसी और मज़ेदार हो जाएंगी। अब देखिए खुबानियाँ गल गई हैं तो अब इसमें मैं शक्कर ऐड करूँगी। एक्चुअल मेथड तो यह है कि एक किलो qubani हो तो एक किलो शक्कर ही ऐड की जाती है, लेकिन मैंने कंजूसी से ऐड की है 800 ग्राम क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाती हूँ। आप चख लें, अगर आपको फीका लगे तो आप और ऐड कर सकते हैं। और अब हमने शक्कर को अच्छे से पका लेना है। जैसे शक्कर इसमें पकेगी तो इसका कलर जो है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट सा होने लगेगा, मीठे की शक्ल आपको समझ में आ जाएगी। शक्कर डालने के बाद में मैंने 15 मिनट के लिए इसे और पका लिया है। देख सकते हैं आप ये बिल्कुल शाइनी सा मिक्सचर बन गया है। अब स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा करेंगे। अभी आपको ये पतला लग रहा है लेकिन जैसे ही ये ठंडा होगा तो गाढ़ा हो जाएगा। थोड़ा सा निकाल के मैंने फ्रिज में रख दिया था ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। जितनी क्वांटिटी मैंने ली है इसके हिसाब से मैंने इसमें one four teaspoon vanilla essence add किया। मेरे पास में ओरिजिनल ओरिजिनल Vanilla Essence है तो इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा है। अगर आपके पास में जो है वो उतनी ज़्यादा खुशबू वाला नहीं है तो आप ज़्यादा ऐड करें। अब इसके बाद में कुर्बानियों के मैंने qubani के बीज को मैंने फोड़ के बादाम निकाल लिए थे, ये ऐड करेंगे और इसे फ्रिज में रख के ठंडा सर्व करेंगे। तो बिल्कुल मज़ेदार सा qubani ka meetha बनकर तैयार है। जितनी मैंने क्वांटिटी बनाई है इसके हिसाब से 12 से 15 लोग आराम से इस मीठे में खा लेंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी। और टॉपिंग मैं कर रही हूँ घर की मोटी Malai से। ये फुल फैट मिल्क की Malai है। आप चाहें तो ice cream से इसकी टॉपिंग कर सकते हैं, वनीला custard बना के कर सकते हैं इसकी टॉपिंग, या फिर khoya से भी कई लोग इसकी टॉपिंग करते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगता है। लेकिन Malai से तो ये बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी ये qubani के मीठे की रेसिपी। और रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking channel को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. और जैसे मैंने कहा ये मीठा 12 से 15 लोगों के लिए है।